हेलो एवरीवन, आज मैं आप सभी के साथ में शेयर करने वाली हूँ टमाटर की चटनी की रेसिपी, जो कि इडली और डोसा के साथ में खाई जाती है और ये बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इस चटनी को बना के बिना साम्भर के भी इडली और डोसा को एंजॉय कर सकते हैं। इसके साथ में ना इडली डोसा का स्वाद जो है बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप भी एक बार इस तरह से ये टमाटर चटनी को ज़रूर से बनाइएगा। तो चलिए मैं आपके साथ में ये रेसिपी शेयर करती हूँ जिससे आप भी इसके मज़े उठा सकें।
तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं।
तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे दो प्याज लिए हैं। ये थोड़ा बड़ा साइज़ का था तो इसलिए हमने यहाँ पे एक छोटा लिया है। दो मीडियम साइज़ के हमें प्याज लेने हैं। इसको हमें छील के इसे रफली कट कर लेना है। तो इस तरह से प्याज को हम इसे छील लेंगे और इसे ना ऐसे थोड़ा मोटे मोटे में ही कट कर लेना है बहुत, क्योंकि बाद में इसे हमें थोड़ा पकाने के बाद में पीसना ही है। तो बस इस तरह से इसे प्याज को दो भाग में कट किया और ऐसे मोटे मोटे में रफली इसे हमें कट कर लेना है। तो इस तरह से हमने यहाँ पे दोनों ही प्याज को कट करके तैयार कर लिया है। एक छोटा टुकड़ा ही हमने अदरक का लिया, इसको हमें पतला पतला कट कर लेना है और इसी के साथ में दस बारह कली हम लहसुन की ले लेंगे। और अब हम आते हैं टमाटर। तो हमने यहाँ पे ये 500 ग्राम के करीब टमाटर लिया है। तो इस तरह से नहीं, ये देखिए लाल लाल एकदम टमाटर है, लेकिन ये टमाटर लेते समय ना ध्यान रखिएगा कि टमाटर जो है ना खट्टे नहीं होने चाहिए। तो आप चाहें तो इसके लिए हाइब्रिड के भी टमाटर यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये लाल तो ज़रूर है लेकिन ये खट्टे नहीं है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ये टमाटर लिए हैं। देखिए गोल है, आप चाहें तो लंबे लंबे आते हैं ना थोड़े ऐसे अंडाकार टाइप में ऐसे हाइब्रिड वाले, वो भी आप ले सकते हैं। तो टमाटर को भी इस तरह से थोड़े मोटे मोटे में हमें रफली कट कर लेना है। तो इस तरह से हम पूरे टमाटर को कट कर लेंगे। तो अब ना इस टमाटर को हमें प्याज वगैरह को थोड़ा पकाना है, तो उसके लिए हमने यहाँ पे एक कढ़ाई रख ली है। अब इसमें डाल देंगे हम थ्री फोर टेबल स्पून ऑयल और ऑयल के गर्म हो जाने पे इसमें हम वन टीस्पून डाल देंगे राई। राई से जो छोटी वाली आती है ना, हमें राई डालना है, मस्टर्ड सीड्स नहीं, यानी कि सरसों के दाने नहीं, राई का उपयोग करना है। और यहाँ पे छः सात लाल मिर्च डाल दें, जैसा तीखा हो ऐसा डाल दें आप। और दस बारह कली हमने यहाँ पे लहसुन की डाल दी है। इसे थोड़ा पकाने के बाद में तब इसमें हम प्याज डालेंगे। चटनी को आपको जितना तीखा बनाना हो उस अनुसार यहाँ पे मिर्च को डाल दें। अब उसके साथ में यहाँ पे हमने प्याज को डाल दिया है। प्याज को ना एकदम पिंक होने तक पकाना है, यानी कि लाइट पिंक होने लगेगा तब तक उतना हमें इसे पकाना है। फिर उसके बाद में इसमें हम और चीज़ें ऐड करेंगे। तो इस तरह से चलाते हुए इसे थोड़ा हम प्याज को पका लेंगे, यानी कि अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो जाए तब तक। तो देखिए प्याज का कलर कैसे चेंज हो गया है ना, अभी देखिए एकदम पिंक पिंक दिखने लगा है एकदम लाइट। तो अब इसमें डाल देंगे हम रोस्टेड चना दाल, यानी कि जिसे हम फुटाना कहते हैं, ये भुनी हुई चना दाल जो आती है चटनी वाली ना, वो डाल दी है दो टेबल स्पून। और इसके साथ में यहाँ पे अदरक को ऐसे हमने थोड़ा पतला करके कट करके डाल दिया है। इसे मिक्स करते हुए प्याज को थोड़ा सा हम, यानी कि ये हल्का हल्का जब लाइट ब्राउन होने लगेगा ना, उतना हमें इसे प्याज को पकाना है। तो देखिए प्याज का कलर जैसे चेंज हो गया है, अब ये लाइट ब्राउन हो गया है। तो अब इसमें हमने यहाँ पे कटे हुए टमाटर डाल दिए हैं। अब इसी के साथ में डाल देंगे इसमें हम नमक वन टीस्पून या फिर स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। और एक टीस्पून इसमें हमने डाल दिया है काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और इसी के साथ में थोड़े से हमने ये हरे धनिया के डंठल डाल दिए हैं, जिससे कि चटनी का स्वाद जो है बहुत ही टेस्टी आता है।
तो अब इसे मिक्स कर लेंगे, यानी कि टमाटर को नमक के साथ में मिला लेते हैं, जिससे कि टमाटर जो है जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो इस तरह से इसे मिलाने के बाद में इसे ना ढक देंगे और टमाटर के एकदम गलने तक इसे हमें पकाना है। तो इसे हमने ढक दिया है। थोड़ी देर बाद बीच में से लिड को हटा के एक दो बार इसे आप चला दें, जिससे कि एकदम जले नहीं और एकदम अच्छे से टमाटर जो है सॉफ्ट हो जाए। तो आप चाहे ना टमाटर जल्दी सॉफ्ट नहीं होने तो इसे थोड़ा प्रेस करके चला दें, जिससे कि टमाटर एकदम अच्छे से गल जाएँगे। तो इस तरह से एक दो बार इसे चलाने के बाद में टमाटर देखिए एकदम अच्छे से गल गए हैं। तो इस तरह से इसे थोड़ा हम मिक्स करते हुए चला लेंगे, जिससे कि जो थोड़ा एकदम पानी थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है ना टमाटर का, उसे थोड़ा हमें सुखा लेना है। तो इस तरह से इसे थोड़ा मसलते हुए इसे हम चलाएँगे, जिससे कि टमाटर का पानी भी सूख जाएगा और ये अच्छे से गल जाएँगे। तो ये देखिए एकदम कैसे टमाटर जो है एकदम अच्छे से एकदम परफेक्टली गल गया है। अब ना हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इस तो इसे एकदम ठंडा हो जाने देंगे। उसके बाद में इसे हम ग्राइंड करेंगे। तो अब इसे हम एकदम ठंडा होने देते हैं। तो अभी जो हमारा ये मसाला है ना एकदम अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब इसे हम ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और बिना पानी के ही एकदम स्मूथ हमें इसे पीस के तैयार कर लेना है। तो ये देखिए एकदम स्मूथ हमारा ये चटनी जो है पीस के तैयार हो गया है। तो इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो अब इस चटनी के लिए हम तड़का तैयार कर लेते हैं। तो तड़का बनाने के लिए एक पैन में एक चम्मच डाल देंगे हम ऑयल। ऑयल के गर्म हो जाने पे इसमें हम डाल देंगे दो सूखी लाल मिर्च। तो इस तरह से सूखी लाल मिर्च का तड़का दे देंगे और हाफ टी स्पून इसमें हम डाल देंगे राई। राई को अच्छे से चटकने के बाद में इसमें अब हम डाल देंगे एक टीस्पून उड़द दाल और एक टीस्पून इसमें हम डाल देंगे फुटाना यानी कि रोस्टेड चना दाल। अब एक से दो पिंच इसमें हम हींग डाल देंगे और इसे थोड़ा सा हम मिक्स करते हुए इस दाल को ना इसे ब्राउन होने तक थोड़ा पका लेंगे। उसके बाद में इसमें हम चार पांच करी पत्ता डाल देंगे और इन सभी को पका लेंगे। अब यहाँ पे फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और इस तड़के को अब हम डाल देंगे चटनी में। तो बस ये तड़का हमारा तैयार है, इसे हम चटनी में डाल देते हैं और चटनी हमारी बनके तैयार हो गई है। तो आप भी एक बार इस तरह से ये लाजवाब चटनी को ज़रूर से बना के एंजॉय कीजिएगा और आपको रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट में बताइएगा। तो मैंने तो इस चटनी को इडली के साथ में एंजॉय किया। आप इसे इडली डोसा किसी के साथ में भी इंजॉय कर सकते हैं या फिर ऐसे ना नॉर्मली आप रोटी सब्जी के साथ में भी इसे खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर से बनाइएगा। आपको हमारी रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। और दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आने वाली सी नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों इसे बनाइए, इसके मज़े उठाइए। जल्दी मिलेंगे मैं कैसे ही नई रेसिपी के साथ।